नमस्कार, बालों की समस्या और रस धातु। जी हाँ, आज का वीडियो उन लोगों के लिए जो आयुर्वेद सच में समझना चाहते हैं और बालों की समस्या से परेशान हैं, उन्हीं के लिए ये वीडियो रहेगा। बाकी नुस्खे उसके वालों को ये वीडियो शायद उतना काम ना है। आज हम बात कर रहे हैं ज़्यादा डीप जाकर बालों की समस्याएं जो होती हैं, जैसे कि बाल सफ़ेद होना, बाल झड़ना या बालों में बार बार कुछ भी कमज़ोर, दुबले पतले इस तरह के बाल होने लगना, बालों से रिलेटेड आपको जो भी प्रॉब्लम होती है उसमें ये जो रस धातु होती है उसका क्या रोल है, ये कैसे अलग-अलग प्रकार से खराब होती है और ये रस धातु किस तरह से ठीक कर सकते हैं ताकि जो आपके बाल हैं वो फिर से अच्छे हो सके। पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं ज़्यादा डीप जाके आयुर्वेद के बारे में, ऐसे लोगों के बारे में जिनको बाल झड़ने की तकलीफ है और वो परेशान हो गए हैं। टॉनिक लगा लिया, तेल लगा लिया, जो जो किसी ने चूर्ण वूर्ण बोला वो लगा लिया, सीरम लगा लिया, सैलून में जाके बाल वाल सेट वेट सब करा लिए, बट ये बाल की प्रॉब्लम समझ में नहीं आ रही है और उसका आंसर आयुर्वेद में ढूंढ रहे हैं कि आयुर्वेद में कुछ बोला है क्या। तो चलिए, हम सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में सात धातुएं होती हैं। अब बालों की कोई भी समस्या होगी तो उनमें ये सात धातुएं किस तरह काम करती हैं उसके बारे में जानेंगे। तो ये जो सात धातुएं हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, उसमें से जो ये पहली धातु होती है रस धातु, इसका बाल के साथ क्या कनेक्शन है वो जान लेते हैं। रस धातु क्या होती है सबसे पहले तो रस धातु आपके शरीर में जो आप खाना खाते हो वो खाना हजम होता है। खाना हजम होने के बाद दो चीज़ें बनती हैं, एक सार भाग, एक किट्ट भाग। सार भाग मतलब जो नरिशिंग पार्ट है, जो आपके शरीर को नरिशमेंट देगा, आपके शरीर को बढ़ाएगा, आपकी धातुओं को नरिशमेंट देगा, जो आपके शरीर में कोई डिजनरेशन हुआ है उसे भरेगा, उसको संस्कृत की भाषा में सार भाग बोलते हैं या इंग्लिश में हम नरिशिंग पार्ट बोल सकते हैं। दूसरी जो चीज़ बनती है उसे किट्ट भाग बोलते हैं। किट्ट मतलब वेस्ट प्रोडक्ट, ऐसी चीज़ें जो अब शरीर के काम की नहीं है तो वो बॉडी उसको बाहर निकाल देगी, बायो वेस्ट जिसको हम शरीर का बोल सकते हैं वो चीज़ें। तो सार भाग, किट्ट भाग, ये दो चीज़ें हुई। अब ये सार भाग जो होता है, मतलब जो नरिशिंग पार्ट है, यही चीज़ डाइजेस्ट हो हो के आपके शरीर में धातुएं बनती जाती हैं लाइन से। पहले रस बनेगी, रस धातु बनेगी, फिर रक्त धातु बनेगा, फिर मांस धातु, मेद धातु, अस्थि धातु, मज्जा धातु, शुक्र धातु। ओके, तो ये जो रस धातु है ये सबसे पहली धातु बनती है खाना खाने के बाद, जो आपका फूड है वो हजम होने के बाद। यहाँ तक क्लियर। ये रस धातु करती क्या है? तो रस धातु का सबसे मेन काम शरीर में बोला है प्रीणन। प्रीणन ये संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब होता है नरिशमेंट करना। शरीर शब्द का मतलब ही यही होता है कि शीर्यते इति शरीर, कि हर समय जो डीजनरेट हो रहा है, जिसका शरण हो रहा है, उसको ही संस्कृत में हम शरीर बोलते हैं। तो हर समय हमारे शरीर में हजारों लाखों जो सेल्स हैं वो बन रहे हैं, मर रहे हैं, डीजनरेट हो रहे हैं, ये सारे काम हैं। तो हर एक सेल को जिंदा रखना, उनको टाइम पे नरिशमेंट देते रहना, ये जो काम है वो कौन करता है?
रस धातु करता है। आपके जो बाल है, अब बाल के जो भी पूरे के पूरे सेल्स है उनको नरिशमेंट कौन देता है? रस धातु। आपकी हड्डियों को, मतलब आपके शरीर में ओवरऑल नरिशमेंट का काम रस धातु करेगी। ओके, अब ये जब रस धातु खराब हो जाएगी तो क्या होगा, आपके बालों को जो नरिशमेंट मिल रहा है वो नरिशमेंट मिलना बंद हो जाएगा। दो तरीके से ये रस धातु खराब होगी, या तो ब्लॉकेज आ गया रहेगा या फिर रस धातु शरीर में कम हो गई होगी, जिसे हम संस्कृत में क्षय बोलते हैं। तो या तो इस रस धातु का क्षय हो गया होगा, मतलब रस धातु होगी ही कम, तो कितनों को नरिशमेंट देगी, एक ये तरीके से प्रॉब्लम होगी। दूसरा ऐसा होगा कि इस रस धातु को ब्लॉकेज आ गया होगा शरीर में, ठीक, किसी भी कारण से। इन दो कारणों से ये रस धातु आपकी खराब हो जाएगी और आपके बालों को जो नरिशमेंट मिलना है वो नरिशमेंट मिलेगा नहीं। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि ये रस धातु किन किन कारणों से खराब होती है। इसके बारे में चरक संहिता में उन्होंने कुछ शब्द लिखे हैं। चरक संहिता में सबसे पहला वर्ड रस धातु या रसवह स्रोतस खराब होने के बारे में बोलते हैं, गुरु शीत अति स्निग्धम। मतलब ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा गुरु मतलब भारी, बहुत ज़्यादा ठंडा और बहुत ज़्यादा चिकना आइटम खाते हैं और बार बार खाते रहते हैं। ऐसा नहीं कि एक बार आपने कुछ खा लिया और आपकी रस धातु खराब हो गई, बाल खराब हो गए। ऐसे लोग जो भारी आइटम बार बार खाते रहते हैं और ठंडा और चिकना आइटम। एग्जाम्पल, दूध क्या है? भारी है, चिकना है, ठंडा है। अब इस दूध को पका के जो खोआ बनेगा वो क्या होगा? वो और भारी और चिकना और ठंडा होगा। अब इस खोए के अंदर मिठाई डाल देंगे, और भारी और चिकना और ठंडा। अब ये जो शुगर डाल के इसकी आइसक्रीम बना दी और इस आइसक्रीम को डाल दिया फ्रिज में, और क्या हो गया? अति भारी मतलब बहुत ज़्यादा भारी, बहुत ज़्यादा चिकना और बहुत ज़्यादा ठंडा। इस आइसक्रीम को रात में आधा किलो, पाव किलो, एक किलो की मात्रा में खा के वो भी तुरंत सो जाना। क्या किया आपने? शरीर में बहुत ज़्यादा ऐसा आइटम खाया जो कि चिकना था, बहुत ज़्यादा ठंडा था, पचने में भारी था, ये आइटम खाया। अब ये ये वाली प्रैक्टिस कोई डेली करता रहे कि बार बार इस तरह की चीज़ें खाते रहे, या कई लोग को जिनको खाना खाने के बाद स्वीट खाने की आदत है, खाने के बाद कुछ चॉकलेट चाहिए, बहुत ज़्यादा चिकना और ठंडा चीज़ें जैसे कि मेयोनीज जैसे आइटम बार बार कि भाई मेयोनीज डाल बना मज़ा नहीं आ रहा, पनीर जैसे आइटम, तो बहुत ज़्यादा ठंडा भारी डीप फ्रिज में रखा हुआ आइटम तुरंत निकाल कर खाने की इनकी आदत है। इस तरीके से क्या होती है, आपकी रस धातु के अंदर ब्लॉकेज आता है और ख़राब होता है। फिर एक उन्होंने शब्द कहा है जिसका मतलब होता है कि ऐसी चीज़ें जो कि नेचर मतलब अच्छी हैं और ख़राब है, उन दोनों को मिला के खा लेना। एक एग्जाम्पल, च्यवनप्राश अच्छा है आपके सेहत के लिए, तो च्यवनप्राश लिया, उसको ब्रेड खरीद कर लाए और ब्रेड में च्यवनप्राश मिलाकर खा लिया, तो एक अच्छा और एक ख़राब चीज़ दोनों मिलाकर साथ में खा लिया, ठीक। या फिर ताज़ा फल लिए थे और रात का बासी खाना था, वो सब मिलाकर खा लिया।
इस तरीके से करने से आपकी रस धातु खराब होती है। इससे क्या होगा, आपके शरीर में ब्लॉकेज पैदा होने लगेगा। जो नरिशमेंट वाला पार्ट आपके बाल पे जाके बालों को नरिशमेंट करना था, उनकी ग्रोथ करना था, वो मिलेगा नहीं उस ब्लॉकेज के कारण, और आपके बाल झड़ने चालू हो जाएंगे। या आप देखोगे कि आपको बहुत ज़्यादा गीला डैंड्रफ हो जाएगा, बालों में बहुत ज़्यादा ऑयलीनेस। एक ये भी पुणे से पेशेंट आए थे इस संडे के दिन, उनका काम था वो दूध मतलब निकालते थे और दूध डिलीवर करते थे। उनकी जब हमने डाइट पूछी तो वो कैसे थे, सुबह दूध पीते थे, दोपहर को दूध पीते थे, रात को सोने से पहले दूध पीते थे। तो जब वो यहाँ पर क्लिनिक में आए, बाल निकाल कर आए थे, और ऐसा उन्होंने उंगली अपने सिर में ऐसे डाला और ऐसे निकाल के दिखाया, देखो इतना ज़्यादा मेरा नाखून भर जाता है। तो इतना ज़्यादा गीलापन, इतना ज़्यादा उनके सिर में क्यों आया था? क्योंकि रस धातु खराब हुई थी। रस धातु क्यों खराब हुई थी? तो बहुत ज़्यादा पचने में भारी आइटम और बहुत ज़्यादा ठंडा आइटम, इस तरह के कॉम्बिनेशंस वो ले रहे थे। तो अगर इस तरीके से रस धातु आपकी खराब हुई है और बालों की समस्या चालू हो गई है, तो इसमें सबसे पहला काम करना पड़ेगा क्लेद का पाचन करना। क्लेद मतलब शरीर में जो एक्स्ट्रा गीलापन आपके बढ़ा हुआ है और वो गीलापन बढ़ बढ़ के आपको ड्राई डैंड्रफ कर रहा है, सेबोरिक डर्मेटाइटिस कर रहा है, सोराइसिस कर रहा है, बहुत ज़्यादा खुजली होती है और उसके कारण आपका Hairfall होना चालू हो गया है। तो सबसे पहले इस गीलेपन को कम करो या रस धातु को ठीक करो। तो रस धातु की चिकित्सा क्या बोली है उसी चरक संहिता में, रसजानाम विकाराणाम सर्वलंघनम औषधम। इस तरह से उन्होंने कहा है कि रस धातु से जुड़े हुए वैसे बहुत सारी बीमारियां हैं, पर बालों के भी रोग उन्होंने उसमें बोला है कि पालित बाल सफ़ेद हो जाना, झुर्रियाँ आना, ये सब फेस के बाल के रोग उन्होंने बोले हैं। तो बोलते हैं कि लंघन करो, जो भी चीज़ें जो शरीर में हल्कापन पैदा करती हैं, इस तरह की आप चीज़ें करोगे तो आपकी रस धातु ठीक हो जाएगी और आपके बालों की समस्या में भी आपको आराम देखने मिलेगा। तो आप में से ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा दिन में सोते हैं, दही खाते हैं, आइसक्रीम, मीठा मीठा बहुत भर भर के रहता है, थोड़ी थोड़ी देर में खाते रहने की आदत है, उनको लंघन फॉलो करना चाहिए। लंघन मतलब दस तरह से ऐसी चीज़ें करना जिससे कि शरीर में हल्कापन आए। तो सबसे कॉमन जो प्रैक्टिस है हम सुनते हैं कि उपवास करना। उपवास करना, अगर आप सात दिन में एक दिन का उपवास करते हो तो बहुत बहुत अच्छा। या फिर आप क्या कर सकते हो कि सोलह घंटे का जो फास्टिंग बोलते हैं या चौदह घंटे का फास्टिंग, या आयुर्वेदिक शब्दों में कहें तो चौबीस घंटे में दो बार खाना खाना, एक दस से बारह बजे के बीच में और एक शाम को पाँच से सात बजे के बीच में। इस तरह अगर आप दो बार खाना खाते हैं तो आप अपने शरीर को टाइम देंगे पाचन होने के लिए। जितने अच्छे से पाचन होगा उतने अच्छे से आपकी अग्नि अच्छी होगी, रस धातु ठीक होगी और बालों को नरिशमेंट देखने मिलेगा। और दवाइयों में बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी बोली हैं, जैसे आरोग्यवर्धिनी है, लघुमालिनी वसंत है, चंद्रप्रभावटी है, या बहुत सारी ऐसी औषधियाँ हैं जैसे कि कटुकी है, इंद्रयव है, पटोल है, ये सारी दवाइयाँ रस धातु पे काम करती हैं। तो आप अपने नज़दीकी पंचकर्म सेंटर या फिर जो नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर होंगे उनके पास जाकर वो औषधियाँ ले सकते हैं। घर पे करने के लिए कटुकी नाम का जो पाउडर मिलता है वो भी अगर आप दो चुटकी, दो दो पिंच खाना खाने के बाद लेते हैं तो रस धातु का पाचन होने में मदद मिलेगा। दिन में सोना बंद करना है, 24 घंटे में दो बार ही खाना है, मिनिमम 30 से 40 मिनट का वॉकिंग या व्यायाम करना है, जैसे कि शरीर के अंदर हल्कापन आए। जब ये हल्कापन आएगा आप अपने आप देखेंगे कि आपका डैंड्रफ, शरीर, बालों का गीलापन, ये सब कम होना चालू हो जाएगा और आपके जो बाल खराब हो रहे थे उसमें भी आपको अच्छा खासा सुधार देखने मिलेगा। एक और चीज़ कर सकते हैं जो रुक्षता भी पैदा करेगी और मतलब जो गीलापन है उसे कम करने का काम करेगी, वो है त्रिफला। तो रात में त्रिफला 50 ग्राम 1 लीटर पानी में भिगा दो, सुबह उसको कपड़े से छान लो। उस वाले पानी से अगर बाल को धोते हैं हफ्ते में एक बार तो जो भी एक्स्ट्रा गीलापन, डैंड्रफ है वो साफ होने में मदद मिलेगा। यही त्रिफला रात में सोते समय आधा चम्मच अगर शहद के साथ खाते हैं तो भी बालों का जो एक्स्ट्रा गीलापन बढ़ के बाल आपके खराब हो रहे हैं वो ठीक होने में आपको मदद देखने मिलेगा। एक ये तरीका हुआ रस धातु को ठीक करने का। दूसरा तरीका जो हमें देखने मिलता है वो है रस धातु के क्षय होने के कारण। अभी हमने जाना था रस धातु क्या करती है, नरिशमेंट करती है। अब कई बार ऐसा हो जाता है कि ये रस धातु प्रॉपर मात्रा में बनती ही नहीं, ठीक से बनती ही नहीं। वो ना बनने के कारण आदमी का दुबला पतला होने लग जाना, ठीक है, शरीर सूखने लग जाना, अचानक से झुर्रियाँ आ जाना, बाल बहुत रूखे सूखे हो जाना, ड्राई डैंड्रफ जैसी तकलीफ हो जाना, या जो हम बोलते हैं ना नरिशमेंट, लैक ऑफ नरिशमेंट के कारण जो जो बीमारी बालों की होती है वो सारी बीमारियां देखने मिलेगी अगर रस धातु का क्षय हो जाएगा। अर्थात ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा उपवास करते हैं, अचानक से व्यायाम चालू कर दिया, मतलब व्यायाम करते ही नहीं थे, अब तीन तीन चार चार घंटे व्यायाम चालू कर दिया, और थोड़ा सा वजन आया था, ऐसा फास्टिंग चालू कर दिया कि भाई बस मैं केवल कच्चा सलाद ही खाऊंगा, कच्चा ही खाऊंगा, ये सारी चीज़ें कर दी, ठीक, तेल पूरा हटा दिया, घी पूरा हटा दिया अचानक से। इस तरह का जब आप सडन चेंजेस करते हैं तो क्या होता है, रस धातु क्षय होता है। और एक कारण उन्होंने बोला है रस धातु खराब होने का, रस वाहिनी दुष्चिंती चिंत्याना अतिचिंतनात्, मतलब ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, कंटिन्यू जो ऑल, ऑल द टाइम जिनके दिमाग पे टेंशन है, स्ट्रेस है, हम सभी की लाइफ में टेंशन है, बट ऐसे लोग जिनको टेंशन के कारण ना भूख लग रही है ना नींद आ रही है, ऑल द टाइम बस केवल खटपिट खटपिट सोचने में लगे कि खा रहे हैं तो भी कुछ सोचना चालू है, काम कर रहे हैं तो भी, रात में सो रहे हैं तो भी कुछ ना कुछ कैलकुलेशन चालू है। तो ऐसे लोग जो अति चिंता ऑल द टाइम सोचते रहते हैं, उनके शरीर में क्या होता है, उनका रस धातु क्षय हो जाता है, रस धातु कम हो जाता है। रस धातु कम होने के कारण बालों को नरिशमेंट नहीं मिलता और नरिशमेंट ना मिलने के कारण बाल झड़ना, बाल सफ़ेद होना, इस तरह की तकलीफें देखने मिलती है। तो इसमें क्या करें, दो पैटर्न से बाल झड़ रहे थे, एक ब्लॉकेज होने के कारण तो उसका तो इलाज लंघन और ये सब हुआ। अगर इस तरह से बाल झड़ रहे हैं कि नरिशमेंट नहीं मिल रहा है, शरीर दुबला पतला कमज़ोर होते जा रहा है, तो उसमें ऐसी औषधियाँ लेनी चाहिए जो रस धातु को नरिशमेंट देती हैं, जिससे कि बाल अच्छा होता है। एग्जाम्पल दूध। दूध एक ऐसी औषधि है जो रस धातु को सबसे फास्ट नरिशमेंट देने का काम करती है। तुरंत बालों को अगर नरिशमेंट देना हो या रस धातु को ठीक करना हो तो दूध से बढ़कर कोई भी दवा नहीं। तो दूध पीना अपनी लाइफस्टाइल में आप वो ला सकते हैं, या एक टाइम खाना खाओ एक टाइम दूध की खीर है वो इंट्रोड्यूस कर सकते हो। एक और औषधि है जो बालों पे भी जाती है, रस धातु पे भी जाती है, उसका नाम है यष्टि मधु। यष्टि मधु रस धातु को अच्छे से नरिशमेंट देती है और नरिशमेंट देने के साथ साथ बालों पर भी काम करती है। तो मुलेठी या यष्टि मधु जिसको बोलते हैं वो आधा चम्मच खाना खाने के बाद सुबह शाम लेना, ये बहुत अच्छा काम करेगा। शतावरी एक दवा है जो कि रस धातु को बढ़ाने का काम करती है, तो आधा चम्मच शतावरी खाना खाते समय बीच में घी के साथ अगर सुबह शाम लेते हैं तो उससे फ़ायदा देखने मिलेगा। और सारे के सारे घी जो घृत आयुर्वेद में बोले गए हैं वो ब्रह्मण करने का या रस धातु को नरिशमेंट देने का काम करते हैं। तो जैसे विदार्यादि घृत नाम की एक दवा मिलेगी, वो जो अगर घी है खाने के बीच में आधा चम्मच दवा लेते हैं तो रस धातु ठीक होने में मदद मिलेगी। बालों पे डेली, क्योंकि रस धातु जब कम होगी तो बाल आपके बहुत दुबले पतले और ड्राई ज़्यादा देखने मिलेंगे, तो बालों पे नित्य तिल का तेल लगाना वो फ़ायदेमंद रहेगा। पैर के तलवे पे तिल के तेल से मालिश करना, या गर्मी ज़्यादा लगती है तो नारियल के तेल को सिर पे लगाना, नारियल के तेल से मालिश करना, नाक में दो दो बूंद नारियल का तेल या तिल का तेल या घी डालना, ये सारे आप उपाय करते हैं तो इससे आपकी रस धातु अच्छी होगी। जितनी रस धातु अच्छी होगी उतनी जो बालों की समस्या है वो रिजल्ट देखने आपको मिलेगा। ध्यान रखिए, जब तक रस धातु ठीक नहीं होती आपको जितने हेयर टॉनिक, जितने सीरम और बाकी जो कुछ मार्केट में मिलते हैं कि पाँच दिन में ये कर दिया वो कर दिया, कुछ भी आप इलाज करा लीजिए आपको आराम नहीं मिलेगा। और रस धातु ये तो नॉर्मल लेवल की हमने बात की, अगर एकदम ही एडवांस लेवल पे बिगड़ी हुई है कि रस धातु खराब होने से शरीर में खून कम हो गया है, हाइपोथायरॉयडिज्म आ गया है या हाइपरथायरॉयडिज्म आ गया है, बॉडी में बहुत ज़्यादा सूजन आ गई है, ठीक, स्थौल्य कार्श रस निमित्त जा ऐसे बोला कि अचानक से शरीर बहुत मोटा हो गया है, बहुत पतला हो गया है, ये भी रस धातु की तकलीफ है, या रस धातु के कारण नपुंसकता आने लग गई है, इस तरह की अगर तकलीफ है तो नज़दीकी पंचकर्म सेंटर में या आयुर्वेदिक सेंटर में जाके वहाँ पे आप पहले डायग्नोस कीजिए कि आपकी रस धातु क्षय के कारण मतलब डीजनरेशन हो के ख़राब हुई है या ओवर नरिशमेंट के कारण ख़राब हुई है, और उस तरह से अगर आप डाइट, लाइफस्टाइल और मेडिसिन चेंजेस करते हैं तो आप देखेंगे कि बालों पे आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा और रस धातु का जो काम नरिशमेंट है वो पूरे शरीर में अच्छा खासा नरिशमेंट भी देखने मिलेगा। तो ये तो था थोड़ा सा आज हमने डीप बात की बालों की समस्या और रस धातु को लेके। आने वाली वीडियोस में हम बाकी जो अन्य धातुएं हैं, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, उनका बालों के साथ क्या रिलेशन है वो भी जानेंगे। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।